आज हम कुछ मेडिकल फिल्ड में जो मशीन के नाम जानेंगे और मशीन में क्या अंतर है क्या डिफ्रेंस है आज हम जानेंगे तो पहला मशीन है नेबुलाइजर यह चोटी मशीन होती है चस्ती मशीन इसे कोई भी अफॉर्ड कर सकता है और इसे हम इसली कर सकते हैं इसली हमसे कहीं भी ले जा सकते हैं यह मशीन जो है नेबुलाइजर यह स्थमा के पेशन पर यूज किया जाता है यह चोटा बच्चा जिने सबी खांसी होगी यह सांस लेने में दिकत हो रही है यह सांस ले रहे हैं तो उनके गले से आवाज आती तो इसे उस दबाई को स्टीम फ़ाल में चेंज कर देता है मतलब से भाप में गैस के फ़ॉर्म में चेंज कर देता है फिर अपना काम करता वह दबाई तो यह जो नेबॉलाइजर मशीन जो है यह आईसीओ में स्तमाल नहीं किया जाता है आईसीओ का फुलफ़ाम है इंटेंसिव केर यूनिट यह एक ऐसा रूम है जहां पे जो पेशंट होते हैं इस ऐस्था आईसीओ में रखा जाता यहां पे नर्स डॉक्टर 24 गंट आप रहते हैं पेशंट को देखने लिए खिस में नेबॉलाइजर का स्तमाल नहीं किया जाता है नहीं किया जाता है यह को रहो नाशन पिर सब्सक्रपीन हो ज्यादा क्या एक то अब region में एक कर चुआ यह जादा करता है ले जांगे में before Vader कि इसमें oxygen खतम नहीं होता है अब उसमें oxygen क्यों नहीं हो रहा है कैसे वर्क कर रहा है अब हम जानते हैं oxygen concentrated क्या कर रहा है atmospheric air को हमारे atmosphere में nitrogen 78% oxygen 21% और other gas 1% प्रिजन है तो यह oxygen oxygen concentrated क्या कर रहा है atmospheric air को एब्सार्ब कर रहा है फिर उसमें filter लगे हुए होते हैं इस machine में फिर सारे gas को यह filter करता है अलग करता है और यहां में तो oxygen की जलूरत है तो यह oxygen को concentrate form में रख प्रोवाइट करता है यह machine जो है low pressure पे काम कर रही है मतलब यह एक मिनट में हमें 5-10 लिटर oxygen प्रोवाइट करवाईगी लेकिन यह machine जो है ICU में इस्तेमाल नहीं की जाती है क्योंकि ICU के patient ज्यादा serious होते हैं और यह ICU में patient की जो demand होते है जिने सेने में दिक्कत है 45-50 लीटर पर मिनट की unit demand होती है तो यह oxygen concentrator उस demand को पूरा नहीं कर सकता है oxygen concentrator को जब हम बरे पैमाने big plant में जब उसे हम लगाएंगे तब से PSA बोला जाता है pressure seam absorption बोला इस oxygen concentrator की बस एक खास बात है क्योंकि इसमें oxygen खतम नहीं हो रहा है क्योंकि atmospheric air को ले रहा है और उसे सारे air को different बाट रहा है अलग-अलग में और इसमें battery और यह बिजली में काम कर रहा है अब हमारा तीसरा word है LMO liquid medical oxygen बोले तो इस लेंडर में oxygen रखा हुआ है वो liquid form में रखा हुआ है अब इस oxygen को हम gas form में भी रख सकते थे लेकिन liquid form में क्यों रखा हुआ है क्योंकि gas जो है वो जादा जगा उक्पाई करती है जब कि liquid जो है उतना ज्यादा कम जगा उक्पाई करती है जिसके कारण हम container में ज्यादा oxygen रख सकते हैं यह जो oxygen बनाने की जो liquid oxygen बनाने की प्रक्रिया है वो बीग प्लांट में की जाती है फिर उस oxygen को अब टैंक में लेकर आते हैं फिर हर एक उस्पिटल का अपना एक टैंक होता है वहां पर रिपील किया जाता है फिर उस टैंक से कंटेनर में रखा जाता है जिसे हम oxygen cylinder के नाम से जानते हैं यह oxygen स्लेंडर का टैंप्रेचर होता है माइनस 180 डिग्री से लेके माइनस 185 डिग्री से तक रखना पड़ता है जो कि बहुत ही complicated है यह oxygen cylinder बहुत ही इसमें लिख जो रखा रहता है बहुत ही थंडे फॉर्म में चिल फॉर्म में रखा हुआ रहता है इसका इस अक्सिजन स्लेंडर के खास बात है प्लस पॉइंट है कि इसे पावर सप्लाई की अवश्रक्ता नहीं है जरूरत नहीं है मतलब बैट्री या बिजली पर यह काम नहीं करेगा अब हमारा फोर्ट वर्ड है वेंटिलेटर हम सुनते आते हैं यह सुनते हैं कि पेशेंट जो है आई सीउ में वेंटिलेटर पे रखना पड़ा है जब पेशेंट बिल्कुल कैपबल नहीं है उस पेशेंट के बॉड़ी में बिल्कुल रभ जान नहीं है एनर्जी नहीं है कि वो सास अब ले सके मतलब वो अब उसे इनहेल और एक्जेल करने की भी थाकत नहीं है तब डॉक्टर को उस पेशेंट को वेंटिलेटर पे रखना पड़ता है इस डॉक्टर के लिए भी बहुत ही कॉंप्लिकेटर बहुत ही जतिल काम है पेशेंट को वेंटिलेटर पे रखना अगर पहले डॉक्टर को कैसे रखते हैं वेंटिलेटर पे पेशेंट को पहले एनस्थीशिया देना पड़ता है भी होश करना पड़ता है अगर जब्रे को खूलते हैं क्योंकि जब प्रेशन वें भीहोष होते हैं तमका सब कुछ मुह को आर ​​बंद रहता है तब उनके मुह में अांद की जदान पंड टालते हैं ताकि उनका जब लिजो सके जब वह दाक्कि नगता है उनक्य paradox होला है और यहां पर विंड पाइप ट्रेक्या का एक पार्थ है धर उस ट्रेक्या में उस ऑक्सिजन पाइप को डालते हैं उस जगह पर ऐसे जगह पर फीट करते हैं उनका उस पाइप का पोजिशन ठीक होना चाहिए कि ताकि ऑक्सिजन का सप्लाय दोनों लंग्स में बराबर जा स कि एक लंग्स में बस oxygen जा रहा है दूसरे लंग्स में नहीं जा रहा है तो यह दॉक्टर के लिए एक कॉंप्लिकेटिट काम है प्रेशन को वेंटिलेटर में रखना लेकिन अक्षिजन स्लेंडर में क्या होता है कि जो प्रेशन ठीक है वो फ़ड़ा दिकत हो रहा है उन्हे अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करें कमेंट करें शेयर करें अगर आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करें बगल में बेल आइक करें उसे प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन जा सकें नेक्स्ट वीडियो का थैंक्यू